नमस्कार आरे नियूस देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ पल्लवी सिंग उत्रगंद बुलिचिन में आपको स्वागत है शुरुआत करते हैं बुलिचिन की बहादराबाद से जहां ध्वनी प्रदूशन मामले को लेकर उच्चे नयायाले के आदेश के बाद बहादराबाद पुलिस प्रशासन ने सतरक्ता दिखानी शुरू कर दी है प्रदम चरण में बहादराबाद पुलिस दुआरा सभी धार्मिक सलों से जुड़े सभी समुदाय के लोगों को मीटिंग के लिए बुलाए गया यहाँ पर उच्चे स्थरीय बैचक की गई जहाँ पर उच्चे नयायाले के आदेशों की जानकारी देने के साथ ही लाउट स्पिकर हचाने की अपील की जा रही है इस क्रव में आज बहातराबाद में भी पुलिस ने धार्मिक सलों से जुड़े लोगों को बुलाया और उनके साथ एक बैचक की गई इज़रान रीना राठोर सीओ बहातराबाद ने बताया कि उच्चे नयायाले के आदेश के संबंध में पुलिस महाने देशक उतराखन द्वारा एक अभ्यान चलाया जा रहा है इसमें ध्वानी प्रदूशन नियंत्रित करने के लिए सभी धर्म के लोगों को थाना बहातराबाद पर इसर में बुलाया गया जहां उनको धार्मिक सल से होने ध्वानी प्रदूशन के संबंध में अफगत कराते हुए उन्हें अपने धार्मिक सलों से लाउट स्पीकर क हटाय जाने का अनुरोद किया गया साथी उसका पालन ना करने पर कारवाई के जाने का अल्टिमेचम भी दे दिया गया है रीना राठोर शेत्रादिकारी बहादराबाद ने ये भी बताया कि माननिय उच्चनयायाले के आदेश अनुसार सभिव धारमिक स्थलों से लौट स्पीकर हटाय जाने के आदेश के सम्मन्ध में आज ठाना भादराबाद में सभी धारमिक धर्म गुरूओं और सभी धर्म के लोगों के साथ ये समीक्षा बैच्च की गई है इसमें धर्म गुरुओं और शेत्री लोगों ने उच्चन आयाले के आदेश का समान करते हुए ये विश्वास दिलाया है कि वो पुलिस के सईयोग में खड़े रहेंगे साधी अपने धर्मिक सलो से वो खुद ही लाउट स्पीकर को हटाएंगे और सियो रीना राच्चोर ने ये भी बताया कि सवी धर्मों के गुरुओं और लोगों को शबत दिलाये गई और शबत पत्र उन से लिया भी गया है इसके बाद भी लाउट स्पीकर जैसी गतिवीदियों का मामले संग्यान में अगर आता है तो उनके विरूद नियम अनुसार कारवाई की जाएगी हमारे बादराबाद एसो साथ जो है उनकी दावत पे हम यहाँ आए हैं और हमारी खुशकिसमती की बात है कि यह बाद भी इसमें शरीक हुए मिटिंग में मस्जिदों पे जो माइक लगे हुए है और उनकी जो आवाज ज्यादा है यहा हमें बात कही गई है कि आवाज क्य तो हम सब इसको चीदी को को अधराद नहीं हम मुकम्मल तोब्त से अपनी सरकार के साथ अपने परशायसन के लाउसता उत्रा जाए और बात है में जब इसमें राजी है अज हमारे थाना चेत्र बहादराबाद में हमने सभी धर्मा विलेंबियों की आज मेटिंग की है थाना चेत्र बहादराबाद में और सभी से अनुरोद किया है कि वो अपने-अपने मंदिर मस्जिद गुर्दवारों पर लगे लाओड स्पीकर्स को मान्य नियाले के आदेश के क्रम में हटा ले और इसी क्रम में उनसे एक अंटर्टेकिंग भी भरवाई जा रही है और मुझे खुशी है कि हमारे चेत्री के सभी जितने भी धर्मा वलगदी है उन्होंने ये आशा दिखाई है और सहयोग की उम्मीद जगाई है कि हम और हरिद्वार में युवा कारिकरम खेल मंतर वाले भारस सरकार के नहरू युवा के इंद हरिद्वार के तत्वाधीन में फिचतरवा आजादी का अमरत मौसब मनाय गया है इस अफसर पर हर की पॉड़ी से गांधी उद्वार बियच एल तक 7.5 किलो मीटर तक करीब 75 युवां द्वारा साइकल रैली निकाले गई तो मैं रैली का शुभारम राज्य सभास अदस से नरेश बंसल ने किया उन्होंने युवां को संबोधित भी किया और ये साफ बोला है कि आज हमारा देश आजादी का अमरत मौसब मना रहा है पदान मंतरी के फिट इंडिया के सपने को साकार करने के लिए साइकल रैली का आयोजन किया जा रहा है इस रैली का उदेश आम जन मानस को फिट रखने के लिए किया जा रहा है साधी युवाओं के माध्यम से आम जन्माना साइकल को जाने और पहचाने और अधिक से अधिक साइकल का प्रयोग करें उन्होंने ये भी कहा कि हमारे देश में 60% प्रतिशट भागेदारी युवाओं की है जो कि आजादी का मुर्थ महस्वा मना रहे है साधी परयवरण को सुरक्षा रखने और स्वास्त के लिए साइकल का काफी महत्व है जिसे बताया गया साधी साइकल चला कर फिट रहने का संदेश भी ज़रान दिया गया है उन्होंने ये भी बताया कि मागंगा के तड़ पर भारत को स्वास्त रखने की कामना की और साथी आजादी का स्वनकाल 2047 का भारत कैसा होगा ये सोचते हो एन्हे भारत की कामना की गई है अखबर चंपावत से है जहां उपचुनाव में सीम पुषकर सिंग धामी की एतिहासिक जीत में संद समाच में भी उत्सा देखने को मिला है द्वार के निरंजनी अकाड़ा में साधू संतों ने एक दूसरे को मिठाई किला कर अपनी खुशी जाहिर की इस औरान अकाड़ा परिशुत के अध्यक्ष और निरंजनी अकाड़ा के सचे महंत रविंद्र पूरी ने कहा है कि चंपावत उपचुनाव में सीम धामी की जीत ही नहीं बलकि हिंदू, मुसलिम, सिक, इसाई समेच सभी धर्मों की जीत है सिम पुश्कर सिंग धामी ने अपने नेत्रित्व में अब उत्राखंड में विकास की गंगा निरंतर बहाएंगे और इसी के साथी उन्होंने ये भी काया कि धरातल पर देखा है कि कॉंग्रेस की सरकारों ने उत्राखंड में कोई विकास कारे नहीं किया इसलिए राज्य की जनता ने कॉंग्रेस को नकार दिया और भाजपा में विश्वास जताया है करेंगे और इस बीच रुक करेंगे हरिद्वार का जुहानगर निगम शेत्र के दो वाड़ों में उप्चुना बारा जून को होने जा रहे हैं इसी को लेकर अब भाजपार कॉंग्रेस सामने सामने है आज भारती जुनता पार्टी के वार्ट नमबर दुनो में पार्षित प्रतियाशी ने कारयाले उद्खाटन में पहुँचकर भारती जुनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष मदन कौशिक ने जुनता में जोश भरते हुए कहा कि जैसे आप भाजपा को पूर्ण बहुमत से अपना बहुमत दे कर जिताते आए हैं ऐसे ही इस वार्ट के सुरेंद्र मिश्टा को अपना वोट दे कर जिता हैं और मैं आपसे ये वादा करता हूँ कि जो भी आपके समस्या होंगी चाहे वो कोई भी समस्या हो उसका पूरा करने से और उसको ठीक करने के लिए पूरा काम किया जाएगा ऐसे में भाजपर के प्रदेश अध्यक्ष मदन कौशिक ने ये भी कहा कि आज ब्रहंपुरी में वाड नमबर 9 के कारयाले का उद्खाटन था और ये वाड मेरी विधान सभा में आता है तो विधान सभा में होने के नाते आज मुझे आने का अफसर मिला है और यहां जो उद्खाटन देखने को मिल रहा है वो एक कारयाले के उद्खाटन में जितनी विधान सभा में भीड होती है उतनी ही यहां वाड में लोग बाहर निकल कर आए निश्य दुरूप से भारती जुनता पार्टी इस वाड को बड़े मार्चन में जीतेगी आज बरहंपरी जो हमारा वाड है इसके कारयाले का उद्खाटन था और मुझे परसंदता है कि यह मेरी विधान सभा में है तो विधान सभा में होने के नाते आज कारयाले उद्खाटन में मुझाने का अवसर मिला है और यहां में जो उत्सा देख रहा हूँ और एक कार्याले के उध्गाटन में जितनी विधान समा में भीड़ोती इतनी हाँ वाड में आज लोग बाहर मिचल गए हैं निश्चित रूप से भारते जनता पार्टी इस वाड को बड़े मार्जन से जीतेगी आज बहुत उस्सा है जो हमारे परदेश सद्धच ने आज जो उध्गाटन किये हैं मिटिंग लिए हैं बहुत जवर्दस्त हुआ है अब बरहंपूरी के जनता के सहयोग से हम जो है बहुत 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 से जीतेगी सफाई के मुद्धा बढ़ियां रहेगा और जो है लॉव डुए इसका क्या नम है और जो सफाई होगा लैट होगा पानी होगा जो भी आँका समस्या है सारे समस्या बहुत बढ़ियां मिल रहा है बरतेंगली खबर की ओर हरिद्वार में समाजे कारे करता मुहमद सलीम ने हजरत शाह शहीद और फकाठा पीर के सालाना उर्स पर होने वाली अवयवस्ताओं के सम्मंद में मुख्यमंत्री को एक शिकायती पत्र प्रेक्षित किया है इसमें सलीम ने बताया कि हजरत शाह शहीद और फकाठा पीर का सालाना उर्स होने जा रहा है और इस उर्स में पूरे हिंदुस्तान से हिंदू, मुस्लिम, सिक, इसाई और लाखो अकीगत मंद दरगा पर आते हैं और उर्स के वक्त अकीगत मंदो को अवयवस्थाओं के कारण काफी पर रिशानी होती है जिस कारण उसे उर्स के वक्त पर निम्लेकित अवयवस्थाएं दुरूस कराये जाने की आवशकता है इस पत्र में उन्होंने बताया है कि सलीम ने कहा कि अकीगत मंदों से वान पार्किंग शुल्क के नाम पर मनमाना धन वसूला जाता है साधी इस मेले में आए दुकानदारों से वसूली किये जाने वाली तै बाजारी शुल्क की सूची प्रदर्शित कराये जाने की मांग उठाई आरोब ये भी सामने आए कि पवित्र स्थल्पा सरकस के नाम पर अशलीलता पर उसी जाती है इस प्रकार से सरकस को प्रतिबंधित किया जाए और उर्स में अपरादिक प्रवर्ती के व्यक्ति वाहन चोरी और छेचाट की घटनाओं को अंजाम दिया जाता है इन तमाम समस्याओं से सीम को अवगत कराते हुए उर्स के वक्त सुरक्षा व्यवस्ता को बढ़ाये जाने की मांग उठाई गई ताकि इस तरह से जो अपरादिक गतिविधिया हैं वो ना हो सके कुछ अपरादिक प्रवर्ति के व्यक्ति ठेकेदारों और पुलिस से साथ गाट कर गैर कानूनी सटे बाजी भी करवाते हैं जिस पर पूर्ण रूप से प्रतिबंद लगाये जाने को भी इस पत्र में बताया गया है और यह मांग की गई है कि इन तमाम अव्यवस्थाओं को ठीक किया जाए पानी की सेवा करता हूं तो वहाँ पर बहुत भष्टा चार होता है जिसको लेकर वहाँ पर सरकस लगाये जाता है और सरकस में असली डांस करा जाता है कम कपड़ों में जिससे कहीं न कहीं पवित्र अस्थान पर यह गलत कारिये नहीं होना चाहिए मेले में सटे बाजी कराई जाती है पुलिस से मिलकर और कुछ गुंडे किसम के व्यक्ति हमारी मा बहन बेटियों को भी छेड़ते हैं जो पुलिस को वहाँ पर इस बारे में भी विशेज कदम उठाना चाहिए में कप्तान साथ को और अब रुख करते हैं लिए खबर की ओर लालकुआं से खबर सामने आ रही है जो लालकुआं के बंदुकता चौकी प्रभारी और वकील के बीच कुछ दिनों पहले से चले आ रहे हैं विवाद ने इतना तूट पकड़ लिया कि वकील के समर्थक अब S.S.P. नैनिताल के पास चौकी इंचार्ज के खिलाब पहुंच गए उन्होंने चौकी इंचार्ज को चौकी से हचाने और उनके खिलाब कारवाई की मांग कर डाली है पर कुछ लोग ऐसे भी है जिनूने चौकी इंचार्ज मनुद चौदरी का काम समय से बहतरीन दिखा और शेत्र में बढ़ते अपराद और नशा खोरी को लेकर जो पहल चौकी इंचार्ज की तरफ से कराए गई उसकी सराना करते वह शेत्र के लोग ही कहीं पीछे नजर नहीं आए साथ ही आज कई दर्जन भर लोग जिसमें पुरुश और माईलाय मिले हुए थे और इस सब मिलकर हलदवानी स्पी सिटी के कारियाले पहुँच गए इन तमाम लोगों ने यहां एक ग्यापन भी उचादिकारियों के नाम प्रिक्षित किया है साथ ही लोगों ने स्पी सिटी से कहा कि चौकी इंचार ज्वारा कम समय पर बिंदुकता शेत्र में बढ़ रहे अपराधो और नशा खोरी पर अच्छा काम किया गया है इन चीजों पर अंकुष भी लगाए गया और उनका वैभार जंता के प्रती काफी अच्छा है जिसके चलते उनका ट्रांसफर रोका जाए इससे अब शेत्र में खुशखाली और महौल बरकरार रहे और नई पीडियां ना बिगड़े इसलिए SPCITY हरबन सिंग ने भी लोगों को भरोसा दिलाया कि वो उच्छ अधिकारियों से इस समंध में बात करेंगे और जो भी कारवाई होगी उचित कारवाई होगी वो उच्छ अधिकारियों के साथ बात करके की जाएगे आपको ये भी बता दें कि इस दोरान कहा गया कि जो उच्छ अधिकारियों का आदेश होगा उसी के अनरोप पालुन किया जाएगा ये बिंदू किस्ता चेतर के कुछ ग्रामेंट महिलाएं और पुर्ष मेरे पास आये हैं जिनके दवारा अवबत करायागा कि चौकेंचार जिनको वहां से अटाया गया है उन्होंने बिंदू किस्ता चेतर में बहुत अच्छा काम किया है नशे के घृद्ध भी काम किया है और उनका आमशभी प्लिक के बीच में बहुत बढ़िया है और उनके द्वारा ये निवेदन किया गया है यागरा किया गया है कि उनको वहां से नहाट आया इसके लिए मैं कप्तान साहब से और असीडियन अपसर से बात करूँगा और जो भी उसमें द्रिने लिए अब आसपूर से एक खबर सामने आ रही है यहां सुल्तानपूर पट्टी में तेहसील और नगर पंचाथ प्रिशासन ने हाई कोट के निर्देश पर अतिक्रमन हटा वो अभ्यान चलाया इस दौरा प्रिशासन ने तालाब की भूमी पर लोगों द्वारा किये गया अतिक का दायर की थी इसी दौरान इसी आचिवा के चलते हाई कोट ने स्थाने प्रिशासन को अतिक्रमन हटाने का आदेश जाले किया इसी के चलते तैसिलदार और पंचायत के अधिशासी आधिकारियों ने मिलकर राजस्वो और नगर पंचायत की टीम के साथ संयुक है इसके कदम में तलाब की जितनी भी भूमी है और जिसको आतिकिरमत किया गया है उसको जो हाज जो हटाने की कारवाई प्रागम कर दी गई है 31 इसमें चिन्नित किये गए हैं बाकी का सरवे जारी है वो भी जितने भी लंबित हैं अभी तो 31 की हमने सूची बना रखिये और उसके अनुसार ही इसको हटाया जाए यह मानने उतनी आतिकिरमत कारियों और कारिकरताओं द्वारा आतेश बाजी की गई इसी के साथ ही मिष्ठान भी वित्रन किया गया और इस दोरान बीजेपी कारेकरताओं ने मुखे मंत्री फुष्कर सिंग धामी और भारती जुन्तापार्टी के गगन चुम्बी नारे लगाते हुए राज चलते लोगों को भी मिठाईया खिलाई हैं साथ ही लोगों को अमी मिठा कराकर बधाई भी साज़ा की गई और इस दोरान पूर बीजेपी विधायक और निकब महापॉर्ड ने मीडिया से बातशीत भी किये आपको बता दे कि धामी की धाकड जीत ने विपक्ष को चारों खाने चुत कर दिया है और चंपावाद दिखते ही बनती है और लगातार जो बीजेपी के नारे हैं वो लगाये जा रहे हैं और पुश्कर सिंग धामी की जीत का ज़ज्ड लगातार जारी है जो हमारे राज का जो सरूप है जो विकास होंगे जो अलग अलग उनकी योजनाए हैं जो हमारे राज सरकार के लिए होगी निश्चीती राज सरकार की योजनाए जन्ता के हर जन्ता के अंतिन छोर तक बैठे हुए वेक्टी तक वो जो अखबड लक्सर से है जो हाँ पर खानपूर विधायक निर्दन परिवारो का सहरा बने है जानकारी के अनुसार विधायक ने 6 गरीब मुस्लिम और 4 गरीब सोहाई हिंदू बेच्चों की सअमुइक शादी करवाई समुईक शादियों का कारिक्रम लक्सर के बैंक के छॉल में कराए गया जहां दोनों समुदायक के बेचियों की शादी उनके धर्म और रीती रिवास के अनुसार करवाई गई है इस दरान विधायक ने अपनी ओर से कन्यादान के तौर पर शादित समंदेद घरेलु समान भी बेच किया बात जब हम विधायक बनेते शुरू में कही थी कि हमारी जो भी तंखवा विधायक के तौर पर हमें मिलती है तन्ख्वा से हम अनात कन्याओं की यह जिनके पिता नहीं है उनकी शादी कराएंगे उनका विवास संपन कराएंगे उनके घर के लिए जो भी एक क्योंकि दहेज परता का मैं खुद विरोत करता हूं लेकिन कन्या को कन्या दान सवरूप जो भी उनके घर के लिए आवश्य वस्तुएं हैं वो भी सब देंगे और उनके परिवार के सब के परिवार के लोगों को अमंत्रित करेंगे और सामोईक विवा इस तरी के से करेंगे कि हर्शो उल्लाद और एद्वार से एक खबर सामने आ रही है जोहां बिना अनुमती के निमंतरन पत्र पर नाम चापने को लेकर महामंडलेश्वर संत ने विरोज जताया है उन्होंने पुलिस को तहरीर देकर आयोजगों के खिलाफ कारवाई की मांगी और आपको इभी बता दे चलें कि श्री पंचायती अखाड़ा बड़ा उदास्सीन के महामंडलेश्वर और श्री प्राचीन अभूत मंडल आश्रम की पीठाधीश्वर महंत ने उनसे बिना अनुमती लिए कार्ट पर नाम चापने को लेकर विरोज जता है गौर्तलब है कि थाना जबरेडा के लच्रादेवा निवासी के निवास पर आगामी पांग जून को मानफता का संदेश नाम कारेकरम का आयोजगों किया जा रहा है इसमें विसिश अधिती के तोर पर महंत का नाम चाप दिया गया लेकिन महाराज की अनुमती नहीं लिग गई इसी की जानकारी मिलते ही मंत ने खासी नाराजगी जाहिर करते हुए जबरेडा थाने में तहरीर दे कर आयोजगों पर सवाल उठाए है जबरेडा थाना चेत्र में इसी मदर्शे में कोई कारकाम है जिसमें मुक्यातिती डिजीपी उत्राखंड और विसिश्टतिती के रूप में हमारे सस्पी और डियम का नाम है इसमें कुछ संतों का भी नाम है मेरा नाम है जिसकी हमें कोई जानकारी नहीं है ना कोई अनुवती प्राप्त की गई है केवल नाम चाप दे गए ये केवल हमारी च्छवी खराब करने का एक प्रियास है और जिस प्रकार किसकी मजमून है इंदू, मुशलिम एक्ता और की बात की गई है, हमारे देश में बहुती सामपरदाइक स्वार्द है, किसी प्रकार की कोई ऐसी अबीदी 26 मई की रात को शिवालिक नगर गष्ट के दौरान ड्यूटी में तनात पुलिस कर्मियों पर कुछ अग्यात बदमाशों ने जानलेवा हमला कर दिया है, बताया पुलिस कर्मचारियों पर जानलेवा हमला कर दिया गया, इसमें एक पुलिस कर्मी प्रीतपाल को बाइयांक में गंभीर चोटाई, जिसके बाद हरिद्वार और आसपास के थानों की कई पुलिस टीमों का गटन किया गया, साथी उप्रोक्त घटना के प्रारंबिक अन्व और इससे साफ हो जाता है कि यारोपी इससे पहले भी कई अपरादी घटनाओं को अन्जाम दे चुके हैं, फिलाल पुलिस टीम को ये भी जानकारी प्राप्त हुई है कि उप्रोक्त गैंग खाना बदोश पार दी जाती के कुख्याद गैंग से तालुकात रखते हैं, जो